नमस्कार दोस्तों आप सभी को मेरा यूटीव चैनल पर स्वाधत करता हूँ दोस्तों आज मैं फिर से अद्रक खुदाई करने जा रहा हूँ दोस्तों अभी हमारे यहां से बंगलादेश के लिए अद्रक लोडिंग चालू है तो इसलिए अद्रक का पोजिशन पहले से ज़्यादा ठीक है और इस अद्रक को मैंने किस भाव में खरीदा है और इस भाव में बेचा हूँ इसके बारे में आप लोगों को बतने वाला हूँ तो आप लोग वीडियो की अन तक देखते रहेगा देखिए दोस्तों काफी बढ़ियां बाड़ी है और मौसम भी अच्छा है तो खुदाई अच्छा से हो रहा है और मैंने पिछले वीडियो में भी आप लोगों को यहां का नजारा दिखाया था काफी अच्छा है यहां का नजारा हरियाली ही हरियाली है मक्का की खेती भी है सरसों की खेती भी है देखे दोस्तो कितना सुन्दर लग रहा है हमारे यहां में सरसों का खेती भी large quantity में क्या जाता है और उत्पादन होने के बाद उसको बाहर भेजा जाता है दोस्तो यहां में जितना भी अद्रक का खेती किया जाता है यहां अद्रक की खेती में कुछ भी fertilizer मतलब chemical fertilizer और अइन्य chemical पदार्थ बिवाहर नहीं किया जाता है यहां totally organic पद्धती से अद्रक का खेती किया जाता है और इसलिए सायत यहां में अद्रक का प्रोडाक्शन भी कम होता है देखे दोस्तो यह सामने दुसरा अद्रक का प्लोट है कितना सुन्दर है ना नगा एक हुन भाई खानीव बावल इसलिए नो पावी पावी एक हुन पावी रो डुटिन बान विचल मानो खोन धान काटे है एको लोग दोस्तो अभी तो यह प्लोट खतम हो गया है तो माल भी हम लोगों ने लोड कर लिया है कल भी कुछ माल लेके गया था इस प्लोट से और जो बैलेंस रहा था उस माल को आज इस गारी में लोड कर रहा हूँ और इसको अभी लेके हम दुसरा प्लोट में जाएंगे क्योंकि आज मेरा दो प्लोट में अद्रक खुदाई हो रहा है तो आप लोगों को मैं दुसरा प्लोट में ले चलता हूँ दोस्तो आप लोग फीर से एक बार यहां का नजरा अच्छा से देख लिजे कितना सुन्दर लग रहा है न देखिए इस साइट में अद्रक है और इस साइट में सरसों है बहुत बड़िया लग रहा है अभी हम लोग इस प्लोट से धीरे धीरे निकलेंगे दुसरा प्लोट में देखिए दोस्तो इसका भी खेती हम लोग यहां में क्या जाता है इसको यहां में फाफ़र बोलते हैं हम लोग यहां लोकेल जो लेंग्वे से यहां में फाफ़र बलते हैं और आप लोकाओं हमें क्या बोलते हैं इसको कॉमेंट करके बताईएगा देखिए दोस्तो हम लोग दुसरा प्लोट पहुँच गया और यहां भी खुदाई हो रहा है और मैंने गाड़ी यहां रख दिया है दोस्तो अधरक काफी अच्छा है और इस अधरक को मैं खरीदा हूँ 62 रुपिया की रेट में प्रतिकिलू अधरक और इस अधरक को मैं सांतिपूर बजार में विक्री किया हूँ 66 रुपिस प्रतिकिलू में और यहां से सांतिपूर तक निकालने के लिए मुझे 2 रुपिया किलु करना पड़ेगा मतलब इस माल में मुझे दो रिप्य किलु का फाइदा होगा उसलिष नहों है पुनसलिष किजी हो लगे